हेलो एवरीवन, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है trade routes in ancient India, यानी प्राचीन भारत में जो प्रमुख व्यापारिक मार्ग थे उनके बारे में हम आज के टॉपिक में डिस्कस करेंगे। किसी भी देश की आर्थिक समृद्धि के लिए जो है व्यापार एक सबसे महत्वपूर्ण जो है कारक माना जाता है और भारत में प्राचीन काल से ही जो है हमें सुदूर देशों के साथ जो है व्यापारिक संबंधों के बारे में हमें सूचनाएँ प्राप्त होती हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि सिंधु सभ्यता का जो अनेकों पश्चिमी एशियाई देशों के साथ व्यापारिक संबंध थे। प्राचीन भारत में हमें सभी प्रकार के व्यापार से संबंधित उल्लेख प्राप्त होते हैं, जैसा कि इनलैंड एंड फॉरेन ट्रेड से संबंधित सूचनाएँ हमें प्राप्त होती हैं। इसके अतिरिक्त जो व्यापारी होते थे उन्हें समाज में एक महत्वपूर्ण जो है स्थान प्राप्त था और उनकी किसी भी देश अथवा समाज की अर्थव्यवस्था में जो है उनका एक महत्वपूर्ण जो है रोल हमें दिखलाई देता है। एंड जो व्यापार होता है वो बेसिकली जो उद्योग है उसका उसका परिणति होता है, क्योंकि जितने भी औद्योगिक उत्पाद होते हैं या उद्योगों उद्योगों से जो उत्पादन होता है उनका जो डिस्पोजल होता है वो मुख्य रूप से बाज़ारों में होता है और बाज़ारों में किसी भी गुड्स अथवा सामान को जो ले जाने का जो कार्य होता है वो व्यापार एवं व्यापारियों के द्वारा ही किया जाता है। एंड समय के साथ हमें उद्योगों में हमें अनेकों परिवर्तन दिखलाई देते हैं, उनमें विकास हमें विकास का क्रम हमें दिखलाई देता है और उसी के साथ ही साथ हमें व्यापार के लिए मुख्य रूप से जो इनलैंड और फॉरेन ट्रेड में भी हमें परिवर्तन दिखलाई देते हैं। उसके साथ ही साथ फॉरेन ट्रेड के लिए मुख्य रूप से ओवरसीज ट्रेड यानी कि जो समुद्री जो व्यापार है उसमें भी हमें डेवलपमेंट यानी कि विकास जो है दिखलाई देता है। भारत के समुद्री व्यापार की जो प्राचीनता है वो हम सिंधु सभ्यता तक लेकर जा सकते हैं, क्योंकि हमें सिंधु सभ्यता के अनेकों पुरास्थलों से हमें अनेक ऐसे डॉकयार्ड और जो बंदरगाह थे उनके बारे में हमें पुरातात्विक उत्खननों से साक्ष्य प्राप्त हुए हो, होते हैं। इसके अतिरिक्त समुद्री व्यापार की निरंतरता हमें वैदिक टेक्स्ट में भी दिखलाई देती है, जहाँ पर पनी शब्द जो है आया है।
पनी शब्द जो है वेदों में उन व्यक्तियों के लिए किया गया है जो कि मुख्य रूप से ट्रेड यानी व्यापारिक गतिविधियों में जो इन्वॉल्व होते थे उन्हें वेदों में जो है पड़ी कहा गया है। भारत का जो अंतर्देशीय और जो अंतर्राष्ट्रीय व्यापार हो रहा था, मुख्य रूप से अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मुख्य रूप से समुद्री मार्गों के द्वारा हो रहा था, वो उसका सबसे महत्वपूर्ण जो परिणाम हमें दिखलाई देता है वो वो हमें अलग अलग क्षेत्रों की प्रजातियों को जोड़ने का वो काम करता है। इसके साथ ही साथ दो अलग अलग देशों को कनेक्ट करने का, लिंक करने का काम करता है तथा तथा अलग अलग संस्कृतियों को भी वो जो है जोड़ने का काम जो है उनके बीच जो है संबंध स्थापित करने का जो है कार्य कर रहा होता है। इसके अतिरिक्त जो है एक स्थान से दूसरे स्थान पर वस्तुओं की जो एक्सचेंज हो रही थी उसके उसके द्वारा जो है जो है देश के विभिन्न क्षेत्रों में हमें इकोनॉमिक यूनिटी, एक आर्थिक एकता भी हमें विकसित होती दिखलाई देती है, क्योंकि किसी पर्टिकुलर किसी स्थान पर उत्पादित वस्तु तो जब दूसरे स्थान पर जाती थी और वहाँ से उत्पादित वस्तु किसी अन्य स्थान पर आती थी तो उनके बीच जो है एक प्रकार से बॉन्डिंग जो है हमें डेवलप होती दिखलाई देती है। और एक चीज़ यहाँ पे आपको दूसरा ये है कि पौराणिक ग्रंथों में हमें व्यापारियों से संबंधित अनेकों विवरण हमें प्राप्त होते हैं तथा जो है व्यापार की जो वस्तुएँ होती थी उनकी भी पूरी एक सूची हमें जो है पौराणिक ग्रंथों में हमें दिखलाई देती है। महा, इसके अतिरिक्त महाकाव्यों में भी हमें दिखलाई देती है। एंड अंतर्देशी अंतर्देशी जो व्यापार था वो शुरुआती दौर में जो है वो विदेशी व्यापार की तुलना में ज़्यादा महत्वपूर्ण हमें दिखलाई देता है। इस मैप में आप ये जो मैप है ये सिंधु घाटी सभ्यता के से संबंधित मैप है, जिसमें आप सिंधु घाटी सभ्यता के प्रसार क्षेत्र को देख सकते हैं कि किस प्रकार से इनका प्रसार दिखलाई देता है। और, और सिंधु सभ्यता के इंटरनल ट्रेड से संबंधित भी हमें इसमें आप आसानी से देख सकते हैं कि किस प्रकार से एक पुरास्थल जो है दूसरे पुरास्थल से लैंड रूट तथा as well as river route के थ्रू जो है वो सभी पुरास्थल एक दूसरे से वेरी वेल कनेक्टेड थे। यहाँ पर आप राखी गढ़ी को देख सकते हैं, यहाँ पर आप लोथल को देख सकते हैं, धौलावीरा यहाँ पे है, सुतकांगडोर यहाँ है, मोहनजोदड़ो एंड हड़प्पा यहाँ पर है। तो सभी पुरास्थल एक दूसरे से स्थलीय मार्गों एवं जल मार्गों के द्वारा जुड़े हुए थे। इसके अतिरिक्त इस मैप में सिंधु सभ्यता के द्वारा होने वाले पश्चिम एशिया के साथ व्यापार को भी आप देख सकते हैं। किस प्रकार से ये सिंधु सभ्यता के जो निवासी हैं पश्चिम एशियाई देशों के साथ land trade routes as well as sea trade route के थ्रू बहुत ही वेल कनेक्टेड थे। और इसके अतिरिक्त जो है अफ़गानिस्तान और सेंट्रल एशिया तक भी इनका जो है हमें प्रभाव जो है दिखलाई देता है, व्यापारिक संबंध हमें दिखलाई देते हैं। इसके अतिरिक्त हमें ऐसे भी साक्ष्य प्राप्त होते हैं कि जो उत्पादित वस्तुएँ थीं वो एक स्थान से दूसरे स्थान पर जो है ट्रेड रूट्स के थ्रू जो है आसानी से जो है वो कैरीड आउट होती थी और उनमें हमें उनकी वैरायटी भी आ, के बारे में भी हमें सूचना प्राप्त होती है और उत्पादन की जो वस्तुएँ हैं उनकी संख्या क्या होती थी उससे संबंधित हमें सूचनाएँ प्राप्त होती हैं। इसके अतिरिक्त जो है जो अलग अलग राज्य होते थे उनके बीच भी हमें ट्रेड रिलेशन यानी जो व्यापारिक संबंध है उनसे संबंधित हमें जो है अनेकों विवरण हमें प्राप्त होते हैं और और भारतीय उपमहाद्वीप में हमें अनेकों ऐसे Trade Routes यानी व्यापारिक मार्गों यानी व्यापारिक पथों से संबंधित हमें विवरण प्राप्त होते हैं जिसके माध्यम से जो है ईस्ट और वेस्ट एक दूसरे से बहुत ही आसानी से कनेक्टेड थे। एंड कट कौटिल्य और मनी मनु ने जो है अंतर्देशी और विदेशी व्यापार के प्रगति एवं महत्व की ओर जो है की ओर जो है महत्व की ओर प्रकाश डालते हैं। एंड देश की आर्थिक समृद्धि में जो है व्यापार का जो है एक महत्वपूर्ण जो है योगदान हमें दिखलाई देता है। एंड मनु ने जो है व्यापार में जो है मॉरल वैल्यूज़ की की महत्ता को जो है स्वीकार किया और यातायात जो है किसी भी व्यापार अथवा उद्योग के लिए जो है जीवन रेखा मानी गई है और ऋग्वेद में हमें इससे संबंधित अनेकों जो है विवरण हमें प्राप्त होते हैं कि उसमें ऐसा उल्लेख प्राप्त होता है कि जो विभिन्न प्रकार के जो यातायात के साधन हैं और जो व्यापारिक जो मार्ग है उनकी सुरक्षा तथा उनका मेंटेनेंस जो है राजा का एक प्रमुख कर्तव्य माना जाता है। इसके अतिरिक्त हमें वे अनेकों ऐसी सूचनाएँ हमें प्राप्त होती हैं जिसमें व्यापारिक जो है वस्तुओं की ढुलाई के लिए जो है चैरियट का प्रयोग, कार्ट्स का प्रयोग हमें दिखलाई देता है। इसके अतिरिक्त जो भारवाहक जानवर होते हैं जैसे कि याक, गोट, हॉर्स हॉर्स यानी घोड़े, ऊँट तथा हाथियाँ, इनके प्रयोग से संबंधित हमें जो है उद्धरण हमें प्राप्त होता है और इनका प्रयोग जो है अलग अलग क्षेत्रों में अपनी भौगोलिक आवश्यकता के आवश्यकता अनुसार जो है इनका प्रयोग जो है किया जाता था। जिस प्रकार से पहाड़ी क्षेत्रों में मुख्य रूप से याक और गोट का जो है प्रयोग किया जाता था सामान की ढुलाई में, एवं ऊँट का प्रयोग जो है मुख्य रूप से रेगिस्तानी क्षेत्रों में किया जाता था। हॉर्स का प्रयोग जो है मुख्य रूप से मैदानी जो क्षेत्र होते थे वहाँ पर, और एलिफेंट का प्रयोग भी जो है जंगली क्षेत्रों में मुख्य रूप से किया जा रहा था। और प्राचीन भारत में जो है जो सड़कें होती थी उनका भी हमें वर्गीकरण जो है हमें दिखलाई देता है और वो वर्गीकरण मुख्य रूप से उनके प्रयोग और उनके जो डेस्टिनेशन होते थे उनके अनुसार जो है उनका वर्गीकरण किया जाता था। इसके अतिरिक्त प्राचीन भारत में यातायात के लिए जो है नदियों का प्रयोग भी जो है एक महत्वपूर्ण जो है माध्यम माना गया है यातायात। इसके अतिरिक्त व्यापार में होने वाले परिवर्तनों के परिणाम स्वरूप ना जो है हमें सड़कों एवं जो बाजार हैं उनमें हमें बहुत महत्वपूर्ण परिवर्तन दिखलाई देते हैं। इसके साथ ही साथ हमें जो प्रमुख व्यापारिक मार्ग हैं उनके ऊपर भी हमें जो है जो शासन होते थे उनका एक महत्वपूर्ण जो है अटेंशन हमें दिखलाई देता है। तथा कौटिल्य अपने अर्थशास्त्र में जो है भारतीय उपमहाद्वीप के अलग अलग क्षेत्रों में उत्पादित वस्तुओं की सूची भी प्रदान करते हैं। ये वस्तुएँ कृषि तथा उद्योगों के द्वारा जो है उत्पादित वस्तुएँ थीं और इसके द्वारा हम भारतीय उपमहाद्वीप में जो है जो अंतर्देशीय व्यापार हो रहा था उसको हम आसानी से समझ सकते हैं। तथा जो मौर्य काल में जो है हमें में ये दिखलाई देता है कि जो मौर्य प्रशासन था या जो मौर्य शासक थे उनका इंटरनल ट्रेड यानी जो अंतर्देशीय व्यापार हो रहा था उनके ऊपर जो है उनका आ, सीधा जो है हमें नियंत्रण जो है दिखलाई देता है। एंड उनका नियंत्रण ना सिर्फ़ इंटरनल Trade Routes के ऊपर था एज वेल एज जो विदेशों के साथ जो व्यापार हो रहे थे उनके ऊपर भी हमें इनका जो है नियंत्रण दिखलाई देता है। और विदेशी व्यापार मुख्य रूप से ईस्ट और वेस्टर्न जो सी कोस्ट हैं उनके द्वारा जो है किया जा रहा था। तथा मौर्य पीरियड में जो है ग्रीक्स जो इंडो ग्रीक रूलर्स के साथ इनकी जो फ्रेंडशिप थी उसने भी भारत के व्यापार को पश्चिमी देशों में बढ़ाने में हमें मदद कर। बौद्ध ग्रंथों से हमें अनेकों ऐसे विभिन्न प्रकार के ऐसे लोगों के बारे में हमें सूचनाएँ यानी कहानियाँ हमें प्राप्त होती हैं, जिनसे हमें उनके द्वारा एक स्थान से दूसरे स्थान पर यात्रा करने से संबंधित विवरण हमें प्राप्त होते हैं। इसके अतिरिक्त जो है इन ग्रंथों में हमें उन व्यक्तियों के द्वारा जिन व्यापारिक मार्गों का प्रयोग किया गया उनसे संबंधित हमें विवरण हमें प्राप्त होते हैं। कम्युनिकेशन यानी संचार जो माध्यम थे उनके बारे में हमें सूचनाएँ प्राप्त होती हैं और उन व्यापारिक पथों से संबंधित सूचनाएँ प्राप्त होती हैं। पुरातात्विक साक्ष्यों की सहायता से हम जो है इन व्यापारिक मार्गों और उनके जो इंटरेक्शन थे यानी एक दूसरे से के से जो कनेक्टिविटी थी उनको हम आसानी से जो सो उनको ट्रेस भी कर सकते हैं। इसके अतिरिक्त साहित्यिक ग्रंथों में हमें दो प्रमुख जो है प्राचीन भारत के दो प्रमुख व्यापारिक पथों से संबंधित हमें सूचनाएँ प्राप्त होती हैं। पहला है उत्तरापथ तथा दूसरा है दक्षिणापथ। इन दोनों प्रमुख व्यापारिक मार्गों का एक हमें लंबा इतिहास हमें दिखलाई देता है और जो शताब्दियों तक जो है इनके द्वारा जो है भारत में एक स्थान से दूसरे स्थान पर जो है व्यापार होता रहा। उत्तरापथ को जो है the great northern trade route भी कहा जाता है और ये उत्तर भारत का, जैसा कि नाम से स्पष्ट है, उत्तर भारत का सबसे प्रमुख जो है व्यापारिक मार्ग था। दूसरा महत्वपूर्ण बात इसमें यह है कि ये मार्ग जो है भारत के, भारतीय उपमहाद्वीप के नॉर्थ वेस्ट पोर्शन यानी कि उत्तर पश्चिमी क्षेत्र, जिसको आजकल जो पुष्कलावती और तक्षशिला के से ये आरंभ होते थे और सिंधु सभ्यता और गंगा प्लेन से होते हुए ये बे ऑफ बंगाल में ताम्रलिप्ति तक जो है ये जो है व्यापारिक पथ जो है आ, आ, आता था। अष्टाध्यायी में भी हमें इससे संबंधित हमें सूचनाएँ प्राप्त होती हैं, जिसमें ये कहा गया है कि उत्तरापथ जो है विभिन्न राज्यों से होता हुआ गुजरता है।
बौद्ध ग्रंथ विनय पीटक एवं जातक ग्रंथों के आधार पर जो है उत्तरापथ से संबंधित हमें साक्ष्य प्राप्त होते हैं और उसकी सहायता से हम उसके मार्ग को भी जो है आसानी से ट्रेस कर सकते हैं। उत्तरापथ के साथ हमें अनेकों ऐसे छोटे व्यापारिक मार्गों से संबंधित भी सूचनाएँ प्राप्त होती हैं। लेकिन यहाँ पर ये लेकिन उत्तरापथ जो है दो प्रमुख भागों में या दो प्रमुख सेक्टर में जो है विभाजित हमें दिखलाई देता है। पहला है नॉर्दर्न सेक्टर एंड दूसरा है आपका साउदर्न सेक्टर। जो नॉर्दर्न सेक्टर है वो मुख्य रूप से स्टार्ट होता था लाहौर, आजकल के आधुनिक पाकिस्तान के लाहौर से स्टार्ट हो, आरंभ होता था और लाहौर से जालंधर, सहारनपुर होते हुए गंगा के मैदान में प्रवेश करता था तथा बिजनौर और से आगे बढ़कर गोरखपुर, श्रावस्ती गोरखपुर से होते हुए बिहार और बंगाल तक जो साउदर्न जो सेक्टर है वो मुख्य रूप से जो है लाहौर, रायविंड, भटिंडा, दिल्ली, हस्तिनापुर, कानपुर, लखनऊ, इलाहाबाद में कौशाम्बी होते हुए वाराणसी तक आता था और वहाँ से वो पाटलिपुत्रा और राजगिरी तक जो है जाता था और उसके बाद जो है वो ताम्रलिप्ति से जुड़ जाते थे।
मार्ग जो है
इसके अतिरिक्त उत्तरापथ में हमें अनेकों ऐसे छोटे व्यापारिक मार्गों से संबंधित सूचनाएँ भी प्राप्त होती हैं जिनको फीडर रूट्स भी कहा जाता था। सूचनाएँ हमें प्राप्त होती हैं जिनका जिनका जो प्रमुख कार्य था वो जो मिनरल रिसोर्स हैं, जो खनिज पदार्थ वगैरह हैं, उनको एक स्थान से दूसरे स्थान पर जो है मूव करना, एक लेकर जाना जो है प्रमुख जो है रोल माना जाता था। उत्तरापथ में हमें जो सबसे जो महत्वपूर्ण फीडर रूट हमें दिखलाई देता है वो है राजस्थान की ओर एक जाता था रूट। दूसरा जो है, क्योंकि राजस्थान जो है विभिन्न प्रकार के खनिज वस्तुओं का और धातुओं का एक महत्वपूर्ण स्रोत माना जाता था तथा एक एक अन्य रूट जो है वो सिंध की ओर जाता था, उत्तरा उत्तरापथ से निकलकर सिंध की ओर जाता था। और तीसरा जो महत्वपूर्ण जो मार्ग था वो उड़ीसा के तटवर्ती, समुद्र तटवर्ती क्षेत्रों की ओर जो है जाता था। इसके अतिरिक्त भी हमें अनेकों छोटे छोटे फीडर रूट्स के बारे में हमें सूचनाएँ प्राप्त होती है जिसको हम अगले स्लाइड्स के मैप में हम डिस्कस करेंगे।
उत्तरापथ के मार्ग के अंतर्गत हमें जो है ये भी दिखलाई देता है कि ये जो व्यापारिक मार्ग था ये लैंड कम रिवर रूट था, यानी कि स्थलीय मार्गों के साथ साथ जलीय मार्गों का भी प्रयोग जो है उत्तरापथ में हमें ज़्यादा दिखलाई देता है। एंड बौद्ध ग्रंथों में हमें अनेकों ऐसे डिस्क्रिप्शन यानी विवरण हमें प्राप्त होते हैं जिनमें जो व्यापारी होते थे अपनी वस्तुओं के साथ जो है गंगा गंगा के माध्यम से जो है एक स्थान से दूसरे स्थान पर वस्तुओं को जो है लेकर जा रहे थे। इसके अतिरिक्त गंगा की जो अन्य सहायक नदियाँ हैं उनका भी प्रयोग जो है ट्रांसपोर्टेशन के लिए, स्पेशली ट्रेड्स के लिए किया जा रहा था, यमुना, घाघरा, सरयू इत्यादि। इस मैप में आप उत्तरापथ के मार्ग को देख सकते हैं और जो कि ब्लू लाइन से जो है यहाँ पर दिखाया गया है। उत्तरापथ मार्ग का जो आरंभ है, जो सबसे आरंभ हमें माना जाता है, वो है भारतीय उपमहाद्वीप का नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर पुष्कलावती, और पुष्कलावती की पश्चात जो है तक्षशिला होते हुए जो है ये मार्ग जो है सिंधु नदी के क्षेत्रों को पार करने के पश्चात गंगा के मैदान में प्रवेश करता है। और यहाँ पर हमें दो प्रमुख मार्गों के बारे में हमने आपको बताया था कि दो भागों में उत्तरापथ जो है विभाजित हो जाता है। एक है नॉर्दर्न सेक्टर, नॉर्दर्न सेक्टर को आप यहाँ पर देख सकते हैं जो कि थूना, हस्तिनापुर, श्रावस्ती, गोरखपुर होते हुए वैशाली होते हुए पाटलिपुत्रा तक आता था। और दूसरा जो मार्ग है वो आपका ये मार्ग है जो कि कानपुर लखनऊ, कानपुर लखनऊ कौशाम्बी और वाराणसी होते हुए पाटलिपुत्रा तक आता था। इसके अतिरिक्त हमें अनेकों फीडर रूट्स, इनको हम फीडर रूट्स कहते हैं, जो कि एक दूसरे एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। ये जो मार्ग है ये राजस्थान की ओर जाता था, जो कि राजस्थान मेटल्स एंड मिनरल्स का एक मेन सोर्स था। और एक मार्ग यहाँ से जो है सिंध के क्षेत्रों की ओर चला जाता था। और और तीसरा जो मार्ग हमें दिखलाई देता है जो कि फीडर रूट के रूप में, वो है ताम्रलिप्ति से आगे बढ़ता हुआ उड़ीसा के कोस्टल रीजन की ओर, जो कि ग्रीन कलर से दिखलाया गया है, ये मार्ग जो है प्रमुख था। इसके अतिरिक्त जो नॉर्दर्न एंड साउदर्न सेक्टर हैं वो भी अन्य छोटे-छोटे मार्गों की सहायता से जो है एक दूसरे से जुड़े हुए थे, जिनके माध्यम से उत्तर भारत में व्यापारिक गतिविधियों को जो है बढ़ावा दिया जा रहा था। इसके अतिरिक्त चंद्रकेतुगढ़ से जो है एक मार्ग जो है भारत के नॉर्थ ईस्टर्न क्षेत्रों की ओर जाता था। मुख्य रूप से आसाम की ओर, प्रागज्योतिष की ओर जाता था और वहाँ से एक मार्ग जो है चीन और दूसरा मार्ग जो है म्यांमार की ओर जो है चला जाता था। और पुष्कलावती से ही आगे बढ़कर जो है ये मार्ग जो है पश्चिमी देशों, ईरान और सेंट्रल एशिया की ओर जो है प्रमुख व्यापारिक मार्ग जो है जाते थे। अष्टाध्यायी तथा जातक से हमें फेरी के बारे में हमें सूचनाएँ प्राप्त होती हैं, यानी जलीय मार्गों के द्वारा जो है जो व्यापार होता था उससे संबंधित सूचनाएँ हमें प्राप्त होती हैं। किंतु जो लैंड रूट था वो बहुत ही महत्वपूर्ण था। बौद्ध ग्रंथों में हमें व्यापारियों के समूहों के बारे में सूचनाएँ प्राप्त होती हैं, जिसको कारवां कहा जाता था, कारवां ऑफ ट्रेडर्स, जो कि एक स्थान से दूसरे स्थान पर जो है व्यापारिक मार्गों के द्वारा जो है जाते थे। और बौद्ध ग्रंथों में हमें ये भी पता चलता है कि जो बुद्धिस्ट मॉन्क थे, यानी बौद्ध भिक्षु थे, वो भी इन व्यापारिक मार्गों का प्रयोग जो है किया करते थे। दक्षिणापथ, दक्षिणापथ जो है इसे the great southern trade route भी कहा जाता है और इसके बारे में हमें जो सबसे प्रथम जो सूचना हमें दिखलाई देती है वो अर्थशास्त्र में उस हमें इसका उल्लेख प्राप्त होता है। और किंतु ये जो है इसका महत्व हमें आरंभिक ऐतिहासिक युग में जो है ये एक महत्वपूर्ण व्यापारिक मार्ग के रूप में हमें दिखलाई देने लगता है। यानी कि मौर्य काल के पश्चात हमें इसके महत्व के बारे में हमें अनेकों विवरण जो है ग्रंथों में हमें प्राप्त होते हैं। मुख्य रूप से ये मार्ग जो था गंगा के मैदान से आरंभ होता था और पाटलिपुत्र, मगध के पाटलिपुत्रा क्षेत्र से जो है ये मैं ये मार्ग आरंभ होता था और आधुनिक औरंगाबाद जिले के पैठान जिसे तक जो है ये जाता था, यानी पाटलिपुत्रा से आरंभ होकर ये एंशियंट प्रतिष्ठान, प्रतिष्ठान का जो आधुनिक नाम है वो पैठान है, जो कि औरंगाबाद जिले में है, वहाँ तक ये मार्ग जाता था। इसके अतिरिक्त जो है ये दक्षिणापथ जो है श्रावस्ती से भी बहुत ही वेल कनेक्टेड था, यानी श्रावस्ती से भी ये मार्ग जो है बहुत ही ज़्यादा जो है ट्रेड एंड कॉमर्स के लिए जो है यूज हो रहा था। और दक्षिणापथ जो है पश्चिमी जो समुद्र तटीय जो बंदरगाह थे उनके साथ इसकी कनेक्टिविटी जो है बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण थी, यानी बहुत ही अच्छी तरीके से ये जो है उनके साथ पश्चिमी समुद्री बंदरगाहों के साथ ये कनेक्टेड हमें दिखलाई देने दिखलाई देता है। इसके अतिरिक्त जो है हमें बौद्ध ग्रंथों रामायण एवं महाभारत में है विंध्य के पार के क्षेत्रों में क्षेत्रों के साथ जो है व्यापारिक संबंधों से संबंधित अनेकों विवरण हमें प्राप्त होते हैं। बौद्ध ग्रंथों में हमें ऐसे उल्लेख प्राप्त होते हैं कि जो व्यापारी थे वो पाटलिपुत्र और कौशाम्बी से ट्रेवल करते थे प्रतिष्ठान के लिए, और उसके लिए जिन मार्गों का उन्होंने प्रयोग किया उसे इन बौद्ध ग्रंथों में जो है दक्षिणापथ मार्ग कहा गया है, जो कि विंध्य के घने जंगलों से गुजरता था। इसके अतिरिक्त जो है सुत्तनिपात में हमें बवारी की कथा के बारे में हमें उल्लेख प्राप्त होता है, जिसमें बवारी एक कौशल का जो है एक शिक्षक थे जिन्होंने गोदावरी अश नदी के किनारे अशक नामक स्थान पर जो है एक हर्मिटेज की जो है स्थापना उन्होंने की थी, और वहाँ पे वो अपने शिष्यों को जो है अशक से जो है अपने शिष्यों को महात्मा बुद्ध से मिलने के लिए जो है वो भेजते हैं, और उनके शिष्यों ने जो है इसी दक्षिणापथ मार्ग का प्रयोग किया था एंड वो प्रतिष्ठान उज्जैनी विदिशा होते हुए श्रावस्ती तक जो है वो गए थे। तो सूत्रनिपात में इस मार्ग को, जिस मार्ग का प्रयोग इन बौद्ध भिक्षुओं ने किया था, उसको जो है दक्षिणापथ कहा गया है। इसके अतिरिक्त जो फिजिशियन जो यानी कि फिजिशियन जीवक थे, उन्होंने भी दक्षिणापथ मार्ग का प्रयोग किया था अवंती जाने के लिए। आप इस मैप में दक्षिणापथ मार्ग को देख सकते हैं, जिसे रेड कलर से यहाँ पर दर्शाया गया है, और ये मार्ग मुख्य रूप से कौशाम्बी यहाँ पर इसका एक जंक्शन के रूप में हमें दिखलाई देता है, क्योंकि और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कौशाम्बी जो है वेरी वेल कनेक्टेड है श्रावस्ती के साथ, और कौशाम्बी जो है काशी होते हुए पाटलिपुत्रा के साथ भी वेरी वेल कनेक्टेड है। यानी कि पाटलिपुत्रा से कोई व्यापारी सबसे पहले कौशाम्बी आता था, और किसी को श्रावस्ती से आना है तो वो भी जो है कौशाम्बी आता था, और कौशाम्बी से दक्षिणापथ का मार्ग जो है ये आरंभ होता था, और विंध्य के क्षेत्रों से होता हुआ विदिशा और उज्जैनी होता हुआ ये माहिष्मती, और माहिष्मती के पश्चात जो है महाराष्ट्र के आधुनिक औरंगाबाद जिले में प्रतिष्ठान यानी तक जो है ये मार्ग आता था। इसके अतिरिक्त दक्षिणापथ मार्ग जो है हमने आपको जैसा पहले बताया कि पश्चिमी समुद्र समुद्र के बंदरगाहों से भी भली भांति जुड़े हुए थे, और यहाँ पर आप देख सकते हैं भृगुकच्छ या भड़ौच के साथ ये वेल कनेक्टेड है। इसके अतिरिक्त ये जो थोड़ा सा साउथ होते हुए सुपारक यानी सोपारा के साथ भी वेल कनेक्टेड है एंड नॉर्थ की ओर, नॉर्थ वेस्ट की ओर जो है ये द्वारका के प्रमुख जो है बंदरगाहों से भी ये जुड़ा हुआ था। और प्रतिष्ठान से आगे चलकर ये जो है प्रतिष्ठान जो कि गोदावरी नदी के किनारे स्थित है, प्रतिष्ठान से आगे चलकर ये मार्ग जो है आपके सुवर्णगिरी तक आता था और इसके अतिरिक्त जो है पोतन और मोसली जो कि आंध्र प्रदेश में है, यहाँ तक भी ये मार्ग जो है वेल कनेक्टेड हमें दिखलाई देते हैं। विंध्य का जो क्षेत्र है वो गंगा के मैदानों के लिए खनिज पदार्थों के महत्वपूर्ण स्रोत के रूप में हमें दिखलाई देता है, क्योंकि विंध्य के क्षेत्रों से ही गंगा के मैदानों को लौह, कॉपर और विभिन्न प्रकार के स्टोन्स की प्राप्ति होती थी तथा जो प्राप्ति होती थी तथा अनेकों प्रकार के जो रॉ मटेरियल्स हैं वो दक्षिणापथ मार्ग के द्वारा जो है विंध्य के दक्षिणापथ के मार्ग के द्वारा जो है डेक्कन में भी जो है इनको, इनका डिस्ट्रीब्यूशन जो है हो रहा था। इसके अतिरिक्त बौद्ध ग्रंथों में व्यापारियों के समूह जिन्हें कारवां कहा जाता था उनसे संबंधित हमें विवरण प्राप्त होते हैं और जिसमें ये, ये कहा गया है कि व्यापारियों का जो कारवां होता था उनमें कभी-कभी तो एक हज़ार जो है काठ होते थे, यानी एक हज़ार जो है बैलगाड़ियों का या घोड़ा गाड़ी का प्रयोग जो है ये आ, आ, कर रहे थे, जिसकी सहायता से वो एक जनपद से दूसरे जनपद यानी एक राज्य से दूसरे राज्य में जो है वस्तुओं को जो है वस्तुओं को लेके जा रहे थे। एंड हमें ये भी विवरण प्राप्त होते हैं कि ये जो व्यापारियों के कारवां होते थे वो मार्ग में टोल और जो टैक्सेज हैं वो जिस राज्य में जाते थे वहाँ के राजा के अधिकारियों को जो है टोल और टैक्सेज जो है वो पेड भी करते थे। और जो कस्टम ऑफिसर्स जिसे बौद्ध ग्रंथों में कम्मिक जो है कहा गया है वो इन व्यापारियों से जो है टैक्स जो है वसूल करता था। इसके अतिरिक्त हमें अनेकों बौद्ध ग्रंथों में हमें अनेकों ऐसे उल्लेख प्राप्त होते हैं कि जो इन मार्गों पर जो है लुटेरों के द्वारा जो है व्यापारियों को लूटने, व्यापारियों और बौद्ध भिक्षुओं को लूटने से संबंधित घटनाएँ भी होती थी, जिनको रोकने के लिए जो है शासकों के द्वारा, राजाओं के द्वारा जो है राजभट नामक जो है अधिकारी की नियुक्ति की गई थी, जिसका प्रमुख जो कार्य था वो व्यापारियों और उनके जो गुड्स हैं, जो प्रॉपर्टी हैं और जो यात्री हैं, उनकी सुरक्षा करना जो है, जीवन की सुरक्षा करना महत्वपूर्ण जो है कार्य था। इसके अतिरिक्त मौर्य काल में जो है, जो प्रमुख जो सड़कें होती थी स्पेशली जो व्यापारिक मार्ग होते थे, उनके किनारे हमें साइन बोर्ड लगाने के भी साक्ष्य हमें प्राप्त होते हैं। रिवर Trade Routes जो नदियों के द्वारा व्यापार भी प्राचीन भारत में बहुत ही ज़्यादा प्रचलित हमें दिखलाई देता है। नदियों में मुख्य रूप से गंगा, यमुना, सरयू, सोन, गंडक, कोसी, कृष्णा, तुंगभद्रा, महानदी, गोदावरी एवं कावेरी नदियों का प्रयोग जो है मुख्य रूप से व्यापार के लिए किया जा रहा था। एंड और ये जो ये जो प्रमुख नदियाँ थी इनके इनके किनारे जो है प्रमुख जो है बंदरगाह भी, नदियों के किनारे स्थित बंदरगाह भी हमें दिखलाई पड़ते हैं। इन नदियों के द्वारा मुख्य रूप से जो है भारी वस्तुओं का जो जो है ट्रांसपोर्टेशन जो है किया जा रहा था मेनली। और मौर्य काल में मुख्य रूप से हम ये देखते हैं कि अशोक के काल तक आते आते जो है चुनार से जो सैंडस्टोन पिलर जिनका जिनकी जिनकी प्राप्ति जो है पूरे भारतीय उपमहाद्वीप में होती है, अशोक के द्वारा लगवाए गए स्टोन पिलर्स, मुख्य रूप से उनका जो ट्रांसपोर्टेशन हुआ था वो रिवर रूट के थ्रू ही किया गया था। चुनार जो है आधुनिक उत्तर प्रदेश के आधुनिक मिर्जापुर जिले में स्थित है, गंगा के किनारे स्थित है। वहाँ से इन स्टोन पिलर्स को जो है कैरिड किया जाता था नदी रिवर रूट के द्वारा, और देश के विभिन्न क्षेत्रों में जो है नदी मार्गों की सहायता से उसे जो है डिस्ट्रीब्यूट किया जाता था, ट्रांसपोर्ट किया जाता था। और इसकी प्राप्ति हमें दक्षिण भारत में मैसूर से लेकर जो है नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर क्षेत्रों तक हमें होती है। और जो नदियों के जो प्रमुख बंदरगाह होते थे वो लैंड रूट के साथ जो है बहुत ही भली भांति वो कनेक्टेड थे। पाणिनि अपने अष्टाध्यायी में जो है विभिन्न प्रकार के नावों एवं जहाज़ों के बारे में हमें पानी के जहाज़ों के बारे में हमें विवरण प्रदान करते हैं, उनके विभिन्न प्रकारों के बारे में भी बतलाते हैं। और मौर्यन पीरियड तक आते आते जो नेविगेशन है यानी नौवहन जो है वो अपने चरम पर हमें दिखलाई देता है और गुप्त काल तक आते आते हमें इसमें अत्यधिक जो है वृद्धि हमें जो है दिखलाई देती है। और गंगा जो है एक महत्वपूर्ण जो है रिवर थी जिसके द्वारा जो माध्यम से जो है व्यापारिक गतिविधियों को संचालित था। जो इंटरनल Trade Routes थे वो आ, वो आ, जो अंतर्राष्ट्रीय जो व्यापारिक मार्ग थे उनके उन उनके साथ भली भांति वो जुड़े हुए थे, कनेक्टेड थे, लिंक्ड थे। और इन स्थलीय मार्गों के द्वारा जो है हमें ये दिखलाई देता है कि तक्षशिला एक महत्वपूर्ण सेंटर के रूप में दिखलाई देता है जहाँ से ईरान और अफगानिस्तान तक जो है अनेकों जो है Trade Routes जो है कनेक्टेड हमें दिखलाई देते हैं। इन इन व्यापारिक मार्गों की सहायता से मुख्य रूप से रॉ मटेरियल्स जो है वो उनका जो है आयात किया जाता था। मुख्य रूप से सिल्वर, गोल्ड, लैपिज और जेड जैसे कीमती जो है प्रस्तरों का जो है कीमती वस्तुओं का जो है आयात किया जाता था। इसके अतिरिक्त जो है मेसोपोटामिया और भारत के बीच हमें लंबी दूरी की व्यापारिक यात्राओं से संबंधित हमें सूचनाएं प्राप्त होती हैं। मुख्य रूप से भारत से जो मेसोपोटामिया को कीमती जो है लकड़ियां जो है भेजी जाती थी। सेंट्रल एशिया के साथ भी जो है भारत का जो व्यापारिक संबंध है वो हमें नवपाषाण काल से हमें दिखलाई देने लगता है। और सेंट्रल एशिया के साथ जो व्यापार था मुख्य रूप से बोलन पास यानी बोलन दर्रे के द्वारा हो रहा था, जो कि उत्तरी अफगानिस्तान में ही स्थित है। और इन क्षेत्रों में जो है तक्षशिला और चरसदा जो है एक प्रमुख जो है अंतर्राष्ट्रीय व्यापारिक केंद्र के रूप में हमें दिखलाई देते हैं, जिनकी सहायता से जो है भारत का जो है पश्चिमी देशों के साथ घनिष्ठ व्यापारिक संबंध जो है स्थापित होता है। और हम ये भी जानते हैं कि इन्हीं व्यापारिक मार्गों को के द्वारा जो है भारत पर अनेक जो है आक्रमण हुए थे, चाहे वो पर्शियन हो, चाहे मैसेडोनियन हो, चाहे सेंट्रल एशिया के जो जनजातियां थीं उन्होंने इन्हीं व्यापारिक मार्गों का प्रयोग करते हुए इन्हीं बोलन पास के द्वारा जो है भारत पर अनेकों जो आक्रमण। इसके अतिरिक्त बंगाल से जो है एक मार्ग जो है म्यांमार और चीन की ओर जो है जाता था और म्यांमार से मुख्य रूप से सेमी प्रीशियस स्टोन जेड को जो है इंपोर्ट किया जाता था। एंड इसके अतिरिक्त प्राचीन प्राचीन भारत में जो है समुद्री मार्गों का प्रयोग भी बहुत ही हमें महत्वपूर्ण दिखलाई देता है और पाली ग्रंथों में हमें इनसे संबंधित अनेकों विवरण हमें प्राप्त होते हैं। अंगुत्तर निकाय में समुद्री व्यापारियों से संबंधित उल्लेख प्राप्त होते हैं, जिसमें यह कहा गया है कि समुद्री व्यापारी जो है पक्षियों का प्रयोग करते थे समुद्र में रास्ता खोजने के लिए, स्पेशली स्थल स्थल को खोजने के लिए जो है पक्षियों का प्रयोग करते थे। एंड जातक ग्रंथों में भी हमें अनेकों समुद्र की समुद्री यात्राओं, व्यापारियों के समुद्री यात्राओं से संबंधित विवरण हमें प्राप्त होते हैं। और भारत भारत का जो है दक्षिण पूर्व एशियाई देशों के साथ व्यापार जो है वो ऐतिहासिक, आरंभिक ऐतिहासिक युग से जो है हमें इस्टेब्लिश होता दिखलाई देता है। व्यापार में हो रही प्रगति के परिणाम स्वरूप जो व्यापारी थे उनका शहर, उनका एक अलग समूह हमें विकसित होता हुआ दिखलाई देता है और जो कि मुख्य रूप से अर्बन सेंटर्स में निवास कर रहे थे। एंड संभवतः इसी कारण जो है बौद्ध ग्रंथों में वाणिज्य यानी कि ट्रेड को जो है सबसे महत्वपूर्ण जो है व्यवसाय के रूप में जो है माना गया है। इस मैप में आप दक्षिण भारत के trade routes in South India को देख सकते हैं कि किस प्रकार से दक्षिण भारत मुख्य रूप से तमिलनाडु और केरल का जो क्षेत्र है किस प्रकार से स्थलीय मार्गों के द्वारा जो है वेरी वेल कनेक्टेड थे और सभी मार्ग जो है मुख्य रूप से जो कोस्टल सी पोर्ट्स हैं उनके साथ जो है चाहे कोरकई हो चाहे कुमारी हो एंड सी मुर्ची मुचिरी हो एंड टिंडिस सी पोर्ट के साथ जो है बहुत ही वेल कनेक्टेड हमें दिखलाई देते हैं। इस मैप में आप भारत के प्रमुख व्यापारिक मार्गों को देख सकते हैं। आपने ये देखा कि ये उत्तरापथ है जिसके नॉर्दर्न एंड साउदर्न सेक्टर को आप पहले से जानते हैं। इसके अतिरिक्त जो रेड लाइन है वो दक्षिणापथ की ओर इंडिकेट करता है। इस प्रकार से आप ये देख सकते हैं कि उत्तरापथ और दक्षिणापथ से हमें ऐसे अनेकों मार्गों के बारे में सूचनाएँ प्राप्त होती हैं कि किस प्रकार से दक्षिणापथ जो है सिंध के क्षेत्रों से होता हुआ अफगानिस्तान के साथ वेरी वेल कनेक्टेड था। वही उत्तरापथ भी जो है अफगानिस्तान पाकिस्तान और अफगानिस्तान के इन क्षेत्रों के साथ जो है बहुत ही वेल कनेक्टेड हमें दिखलाई देता है। इसके अतिरिक्त उत्तरापथ में जो है चंद्रकेतु गढ़ से एक मार्ग जो है, व्यापारिक मार्ग जो है असम के क्षेत्रों की ओर जाता था और असम से जो है एक मार्ग चीन और दूसरा मार्ग जो है म्यांमार की ओर, थाटोन की ओर जो है जाता था। और यहीं से पुष्कलावती से जो है सेंट्रल एशिया तथा ईरान की ओर जाने के लिए इंटरनेशनल Trade Routes हमें जुड़े हुए थे और जो एंशिएंट सिल्क रूट था वो चीन से होते हुए इन मार्गों के द्वारा चीन से होते हुए पुष्कलावती पुष्कलावती में आकर मिलता था। चीन से भारत इस मैप में आप major trade sorry major routes connecting Asia, Europe and Africa को आप देख सकते हैं किस प्रकार से जो है पुष्कलावती, जैसा हमने आपको पहले बताया कि पुष्कलावती जो है सिल्क रूट से जुड़ा हुआ था और यहाँ से जो है सेंट्रल एशिया के साथ इनकी कनेक्टिविटी बहुत ही वेल ऑर्गेनाइज थी और पर्शिया, ईरान और वेस्ट एशिया जाने के लिए भी जो है Trade Routes जो है वेल डेवलप हमें दिखलाई देते हैं। और चीन जाने के लिए मुख्य रूप से जो है हमें दो व्यापारिक मार्ग हमें दिखलाई देते हैं और इन व्यापारिक मार्गों का प्रयोग जो है हमने आपको पहले भी बताया कि जो सेंट्रल एशिया और वेस्ट की ओर से होने वाले जितने भी इन्वेजन थे उन्हीं मार्गों का प्रयोग जो है आक्रमणकारियों ने भी भारत पर आक्रमण करने के लिए किया था। इसके साथ ही साथ जो प्रमुख जो चीनी यात्री, बौद्ध यात्री भारत आए, उन्होंने भी इन्हीं सिल्क रूट के द्वारा जो है भारत की यात्रा की थी। और इस मैप में आप देख सकते हैं कि किस प्रकार से भारत का जो कोस्टल क्षेत्र है, जो समुद्र तटीय क्षेत्र है, वो बे ऑफ बंगाल में किस प्रकार से जो है साउथ ईस्ट एशिया के देशों के साथ कनेक्टेड हमें दिखलाई देता है और यहाँ से वो चीन की ओर जो है भारत का समुद्री व्यापार हमें दिखलाई देता है। एंड वेस्टर्न कोस्ट से मुख्य रूप से जो है सेंट वेस्ट एशिया के देशों के साथ साथ इजिप्ट और यूरोप, ग्रीस और यूनान के साथ हमें व्यापार को हम सकते हैं और अफ्रीका, नॉर्दर्न अफ्रीका के साथ भी इनका व्यापार जो है वेल कनेक्टेड हमें दिखलाई देता है।
इस मैप में आप फाह्यान के ट्रेड ट्रेवल रूट को देख सकते हैं, किस प्रकार से फाह्यान ने जो है उसी सिल्क रूट का प्रयोग, व्यापारिक मार्ग का प्रयोग भारत आने के लिए किया था। और यहाँ पर वो तसिला तसिला आने के पश्चात वो इसी उत्तरापथ मार्ग का प्रयोग करता है कि मार्ग की सहायता से जो है भारत के अनेकों बौद्ध स्थलों का वो यात्रा करता है। और ताम्रलिप्ति से वो श्रीलंका और श्रीलंका से पलेम्बंग, जावा और जावा से वापस समुद्री मार्ग के द्वारा जो है वो चीन चला जाता है। तो इस प्रकार से हम देखते हैं कि जो बौद्ध भिक्षु हैं वो चाहे स्थलीय हो चाहे जल जल हो, समुद्री मार्ग हो, वो व्यापारिक मार्गों को ही फॉलो करते हैं। और ये जो मैप है वो वेनसोंग का जो है यात्रा मार्ग था और वेनसोंग भी जो है भारत यात्रा करने के लिए इस रेड लाइन में आप देख सकते हैं कि सिल्क रूट का वो आ, आ, का उपयोग करता है और सिल्क रूट के माध्यम से वो भारत के पश्चिमी उत्तर क्षेत्रों में जो है आता है और यहाँ से तत्शिला होता हुआ वो पुनः जो है उत्तरापथ मार्ग का प्रयोग करता है और संपूर्ण लगभग संपूर्ण भारत की वो यात्रा करता है इन व्यापारिक मार्गों की सहायता से। और सुदूर दक्षिण में वो कांचीपुरम, पल्लव के शासनकाल में कांचीपुरम तक आता है और महाराष्ट्र के क्षेत्र में जो है वो पुलकेशिन के देश की यात्रा करता है तथा गुजरात के क्षेत्रों की यात्रा करता है। वो वापस वो पुनः जो है व्यापारिक मार्गों की सहायता से, नीले लाइन से आप देख सकते हैं कि व्यापारिक मार्गों की सहायता से वो वापस अपने देश जो है लैंड रूट का प्रयोग करते हुए अपने देश जो है चागान जो है वो वापस जाता है। Thank you very much.